Retro Studies में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। Two story about flying जो क्लास टेंथ का चैप्टर है फर्स्ट फ्लाइट बुक से, उसका second part the black aeroplane का आज summary हम लोग देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कहानी में एक प्लेन रहता है जिसका नाम रहता है डाकोटा, जिसे ऑथर उड़ा रहे होते हैं। उन्होंने बताया है कि रात के एक बज रहे थे और वो अपने पुराने डाकोटा नामक एरोप्लेन से फ्रांस से इंग्लैंड वापस लौट रहे थे। वो अपने हॉलीडे के बारे में सोच रहे थे और अपने फैमिली के साथ वो कैसे हॉलीडे स्पेंड करेंगे और किस तरीके से ब्रेकफास्ट करेंगे पहुँचने के बाद, वो सारी बातें वो सोच रहे होते हैं। और अचानक से उनके दिमाग में ख्याल आता है कि पेरिस कंट्रोल रूम में फोन करना चाहिए। कॉल करके बताते हैं पेरिस कंट्रोल में कि मैं इंग्लैंड वापस जा रहा हूँ और पेरिस कंट्रोल उनको एडवाइस करता है कि आप 12 डिग्री वेस्ट डायरेक्शन में अपने प्लेन को मोड़ लीजिए और आप आसानी से जा सकेंगे। नेक्स्ट पॉइंट पे हम देखेंगे कि आखिर में उनके साथ क्या घटित होता है। जो डायरेक्शन में घूमने के लिए पेरिस कंट्रोल रूम ने उन्हें बताया होता है, वो उस डायरेक्शन में अपने प्लेन को मोड़ लेते हैं। क्योंकि सब चीज बेहतरीन चल रहा था और 150 किलोमीटर दूर पेरिस छूट चुका था। फिर अचानक से उन्होंने स्टॉर्मी क्लाउड्स देखा। उनको एक बड़ा सा काले रंग का पहाड़ की तरह वो क्लाउड दिखाई दिया। उनको पता था कि वो क्लाउड के ऊपर से फ्लाई नहीं कर सकते। वो कुछ समय के लिए कंफ्यूज हो गए थे कि आखिर में उस मोमेंट में उन्हें क्या करना चाहिए। उन्होंने डिसाइड किया कि उन्हें पेरिस जाना चाहिए, लेकिन ब्रेकफास्ट की बात थी, ब्रेकफास्ट उनको दिख रहा था कि फैमिली के साथ करना है, तो उनके मन में ये भी था कि उन्हें जल्दी घर भी पहुंचना है और इसी की वजह से उन्होंने रिस्क लिया और स्टॉर्म के अंदर उन्होंने प्लेन को उड़ाया। जैसे ही प्लेन उस क्लाउड में गया, उस प्लेन के बाहर उनको कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था, सब चीज ब्लैक हो गया था। जो वो ओल्ड डाकोटा नामक एरोप्लेन था वो उस बादल में जंप और ट्विस्ट किया और जैसे ही उन्होंने कंपास की तरफ देखा तो कंपास खराब हो चुका था। पेरिस कंट्रोल रूम में भी कंटेक्ट करने का प्रयास किया उन्होंने, लेकिन वो कंटेक्ट नहीं कर पाए क्योंकि उस समय उनका रेडियो भी खराब हो गया था और वो पूरी तरीके से उस स्टॉर्म में खो गए थे। फिर उस क्लाउड में एक आश्चर्यचकित करने वाली घटनाएं होती हैं, उसमें उनको एक प्लेन दिखाई देता है और उस प्लेन को जब वो देखते हैं तो उसमें ये दिखता है कि ना ही उस प्लेन के अंदर या बाहर कोई लाइट है, ना ही उसके विंग्स है, लेकिन वो एक चीज देख सकते थे, उनके प्लेन के बगल में ही वो प्लेन उड़ रहा होता है। क्योंकि बहुत ज्यादा भयभीत थे, लेकिन थोड़ा सा उनको अच्छा लगा कि चलो कम से कम कोई तो हमारे साथ है। उनको ऐसा लगता है कि जो दूसरे प्लेन में पायलट बैठा हुआ है वो उनसे कह रहा है कि हमें फॉलो करो। ऑथर को लगता है कि जो दूसरे प्लेन में बैठा हुआ व्यक्ति है वो उसकी मदद करना चाह रहा है, इसलिए उन्होंने उस दूसरे प्लेन वाले पायलट को फॉलो किया। वो आधे घंटे तक उसी स्टॉर्मी क्लाउड में उड़ते रहे। अब इनके पास पांच से दस मिनट उड़ने भर का ही प्लेन में फ्यूल बचा हुआ था। अब इनके मन के अंदर भय समाने लगा, बहुत ज्यादा फ्राइटेंड हो गए थे और उसके बाद वो नीचे जाने लगे अपने प्लेन के साथ। अचानक से उन्होंने क्या देखा कि उनके प्लेन के आगे रनवे है और जब ये सेफली लैंड कर गए तो ये अपने उस मित्र को खोजने लगे जो उस Black Aeroplane में था। वो उन्हें धन्यवाद अर्पित करना चाहते थे, लेकिन उस समय जो स्काई था वो एकदम खाली था। वो वहाँ के कंट्रोल टावर में गए और वहाँ पे एक वुमेन बैठी हुई थी, उससे उन्होंने पूछा कि आखिर में उस स्टॉर्मी क्लाउड में मेरा हेल्प करने वाला कौन था? तो जो वहाँ पे वुमेन बैठी रहती है वो कहती है कि तुम्हारे प्लेन के अलावा और कोई प्लेन वहाँ पे था ही नहीं। ये बात सुन के ऑथर बहुत ज्यादा सरप्राइज हो गए। अब वो सोचने लगे कि आखिर में ये हो क्या रहा है, उनकी मदद करने के लिए कौन आया था। वो ये भी कह रहे थे कि उनके पास ना ही कंपास था, ना ही रेडियो था और उनके पास इतना फ्यूल भी नहीं था कि वो अपने प्लेन से सही तरीके से लैंड कर सके। वो कंफ्यूज हो चुके थे कि आखिर में पायलट कौन था और वो स्ट्रेंज Black Aeroplane कहाँ से आया था उस स्टॉर्मी क्लाउड्स में जिसके पास कोई लाइट नहीं था और हम यहाँ पे फाइनली सेफ लैंड कर गए। और फाइनली यहाँ पे आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.